दोस्तों, बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। Step by स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। इसमें क्या है ना कि बालक बालिका दोनों को जो है पैसे यहाँ पे सरकार देती है, किसी को दस हज़ार देती है तो किसी को आठ हज़ार देती है। किसको कितना मिलता है इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। आप में से बहुत सारे लोग ये हैं जो पूछेंगे कि सर दस हज़ार बालक को मिलेगा या बालिका को मिलेगा, किसको कितना मिलेगा, फर्स्ट सेकेंड थर्ड किसको मिलेगा। तो इसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, वो वीडियो नहीं देखे हैं ना तो देख लीजिएगा ताकि आपको सारा जो है डाउट्स क्लियर हो सके और आपको पता चल सके कि हम एलिजिबल हैं कि नहीं एलिजिबल है, हमको पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो पहले वो वीडियो देख लीजिएगा, इस वीडियो में आपको मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड कर दिया है। इस वीडियो में स्पेशली बात करेंगे कि मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना आठ हज़ार और दस हज़ार के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। Step by स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा अपने मोबाइल फ़ोन से। देखिए पहले क्या करना है ना, आप समझिए अच्छे से कि किस वेबसाइट से फॉर्म फिलअप हो रहा है। Medhasoft dot B I H dot N I C dot in इस वेबसाइट पर आपको आना है। जैसे आप यहाँ आएंगे, यहाँ देखिए मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना टेंथ पास scholarship के लिए यहाँ देखिए अप्लाई फॉर दो हज़ार चौबीस लिंक। अच्छे से प्रॉपर जो है वेबसाइट काम कर रहा है, आप लास्ट तक फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। पंद्रह मई इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का। तो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे, या मैंने आपको जो है ना लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। D S helping forever dot com की वेबसाइट से भी आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इसके अलावा देखेंगे तो मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना जिसमें पच्चीस हज़ार बच्चियों को मिलता है, भले वो फर्स्ट हो या सेकेंड हो या थर्ड डिवीजन से पास हो, सबको पच्चीस हज़ार मिलता है। तो इसके भी आवेदन शुरू हो गए हैं। इसके अलावा यहाँ तो पच्चीस हज़ार मिलता है सबको सबको। इसके अलावा एस सी एस टी अगर कोई महिला है, मतलब गर्ल्स हैं, तो उनको यहाँ पे दस हज़ार और किसी को पंद्रह हज़ार यहाँ पे मिलते हैं। तो इसका भी आवेदन शुरू है, ये भी अगर आप फॉर्म नहीं भरें तो भर लीजिएगा। इन दोनों का भी अलग अलग प्रोसेस है, आप जान लीजिएगा, इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। चलिए समझते हैं कि इसके लिए कैसे फॉर्म को भरना है। तो आप इस वेबसाइट पे आए, यहाँ पे आपको देखेंगे मुख्यमंत्री बालक बालिका टेंथ पास प्रोत्साहन योजना, इस पर आप क्लिक करेंगे दो हज़ार चौबीस वाले लिंक पे, आपके सामने इस प्रकार से जो ये वेबसाइट ओपन हो जाता है कुछ इस प्रकार से। कभी कभी आपको साइट स्लो भी देखने को मिल सकता है। जैसा अभी देखिए हमने यहाँ पे रिफ्रेश किया ना तो कुछ इस प्रकार से साइट दिख रहा है।
अगर आपको दिक्कत हो रही है ना पेज रीलोड होने में, तो एक बार इस तरह से रिफ्रेश कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप क्लिक करेंगे ना तो पेज आपका रिफ्रेश हो जाएगा, या यहाँ पे क्लिक करके रीलोड करेंगे ना तो यहाँ से भी आपका जो है पेज रिफ्रेश हो जाता है। तो जैसे चाहे वैसे आप पेज को रिफ्रेश करिएगा। अगर आपका कभी-कभी साइट नहीं वर्क करता है ना, या ओटीपी नहीं आ पा रहा है, या और भी कोई भी समस्या हो रही है ना, तो आप दोबारा ट्राई करेंगे कुछ देर बाद। चलिए अब जानते हैं कैसे फॉर्म को भरना है। तो देखिए इस प्रकार से पेज ओपन हो गया। यहाँ आप नीचे में देखेंगे तो यहाँ एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन। आप इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस भी मिलते हैं आपको, पेमेंट रिपोर्ट चेक करना, इसके अलावा नेम चेक करना लिस्ट में। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिलहाल ये भी काम नहीं कर रहा, बहुत जल्द ये भी आपका आ जाएगा लिस्ट वगैरह। फिलहाल आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करते हैं। अब अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका जो है सबसे पहले इंस्ट्रक्शन खुलेगा। इंस्ट्रक्शन को आप पढ़ेंगे। ये चार स्टेप में आपका जो है पैसा यहाँ पे आता है, मतलब चार स्टेप का प्रोसेस है इसका। पहले आप अप्लाई करेंगे, फिर डिपार्टमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपको एक यूजर आईडी पासवर्ड आएगा, और फिर आप जो है लॉगिन करके फाइनल सबमिट करेंगे तो वेरीफाई फॉर बैंक पेमेंट में चला जाएगा और आपका पैसा यहाँ पे भेज दिया जाएगा। चलिए आपको यहाँ पे तीनों बॉक्स को टिक कर देना है। बहुत ही ईजी प्रोसेस है फ्रेंड्स, जान लीजिए। कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स, आपका जो है अब एप्लीकेशन फॉर्म खुल के आ जाएगा इस प्रकार से। देखिए यहाँ आपको सबसे पहले जो है डिस्ट्रिक्ट चूज करना है, कौन से जिला से आपने जो है मैट्रिक किया हुआ है। देखिए इस प्रकार से आ गया, कोई भी डिस्ट्रिक्ट, जो भी डिस्ट्रिक्ट से आप किए हैं वो आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको रजिस्टर नंबर लिखना है। ये मैट्रिक के जो मार्कशीट होता है ना आपका, जो आप ऑनलाइन ही डाउनलोड किए हुए हैं, उसी मार्कशीट के ऊपर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, या एडमिट कार्ड के ऊपर भी आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर हो सकता है, तो उसको आप यहाँ पर लिखेंगे। हो सकता है वो डिजिट से स्टार्ट हो ऐसे ऐसे करके, फिर माइनस हो, ऐसे स्टार्ट हो, फिर 2022-23 ऐसे हो, तो उसी तरह से लिखना जैसे वो लिखा हुआ है। ये हाइपन वगैरह जो भी दिया हुआ है उसी तरह से लिखना है। फिर अपना पूरा नाम यहाँ पे लिखेंगे जिस प्रकार से आपका 10वीं क्लास के मार्कशीट पे नाम है। फिर यहाँ डेट ऑफ बर्थ की चॉइस करेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ से देखिए कैलेंडर ओपन हो सकता है, या आप डायरेक्टली इस तरह से टाइप भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरा डेट ऑफ बर्थ है इतना, तो हम इस तरह से टाइप भी कर सकते हैं अगर आपको कैलेंडर ओपन नहीं हो रहा है तो, ठीक है ना। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। अब यहाँ पर फादर्स नेम लिखेंगे, फिर नीचे में आपको मदर्स नेम लिखना है, फिर यहाँ पे कितना मार्क्स आपको मिला हुआ है मैट्रिक में वो आपको यहाँ पे लिखना है। फॉर एग्जाम्पल हमें यहाँ पे 309 मिला है। अब फर्स्ट है कि सेकेंड है तो इस तरह से बता देंगे। डिवीजन आपसे पूछा जा रहा है फर्स्ट सेकेंड। फिर यहाँ पे आपका कैटेगरी क्या है, आप जो है जनरल से आते हैं या B C, E B C, S C, S T किस कैटेगरी से आते हैं, अपना जो कैटेगरी यहाँ से चुनाव कर लेंगे। फिर यहाँ पे जो है मैट्रिक का रोल नंबर लिखना है, आप मैरिड है कि अनमैरिड है, यहाँ नो ही रखिएगा। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख के और इस पर क्लिक करेंगे, आपको मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे। फिर दूसरा मोबाइल नंबर एक और देना है तो गार्जियन का दे दीजिएगा, अगर आपके पास दो मोबाइल नंबर नहीं है तो, तो उस, उसको भी आप यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई करेंगे। फिर यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिख के वेरीफाई करेंगे, ईमेल पर ओटीपी चला जाएगा, उसको वेरीफाई कर लीजिएगा। उसकी वजह से आपको प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्या करना है, क्लिक करना है। मोबाइल ईमेल वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स। अगले स्टेप में अब आपको इस प्रकार से देखेंगे तो आधार वेरिफिकेशन वाला डिटेल्स ऑटोमेटिक खुलेगा। जब तक ये वेरीफाई नहीं करेंगे ना मोबाइल ईमेल, तब तक ये वाला ऑप्शन आपको खुल के नहीं आएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आधार, जिस प्रकार से आपके आधार कार्ड पे नाम है उसको लिखेंगे, जेंडर बताएंगे, आधार नंबर लिखेंगे और आधार पे जो डेट ऑफ बर्थ है उसको लिखेंगे। वेरीफाई आधार नंबर पे क्लिक करेंगे, आपका डाटा फिर से आधार से वेरीफाई होगा और फिर इस कैप्चा कोड को यहाँ भर के प्रीव्यू करेंगे। एक चीज़ विशेष ध्यान दीजिएगा, जो मैट्रिक पे जो आपकी जानकारी है वही सेम सेम आपके आधार कार्ड पे जानकारी होना चाहिए। अगर इसमें कुछ भी गलती है ना, स्पेलिंग या डेट ऑफ बर्थ, कुछ भी थोड़ा सा भी गलती है ना, तो आपके पैसे नहीं आ सकते हैं। तो पहले आप क्या करिए, मान लीजिए सपोज कोई कैंडिडेट्स का मैट्रिक पे जो है थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, तो वो आधार को ही अपडेट करवाइए, ना कि वो जो है मैट्रिक अपडेट हो सकता है। तो आप आधार कार्ड को सुधरवा लीजिए, जिस प्रकार से मैट्रिक के डॉक्यूमेंट्स है उसके अकॉर्डिंग आप आधार को सुधरवाइए और उसके बाद से फॉर्म को भरिए, ताकि आपका पैसा कहीं अटके नहीं, वरना आपका पैसा अटक जाएगा, पैसा नहीं भी आएगा। और ध्यान रहे, कभी-कभी ईमेल पे जो है ना ओटीपी आने में समस्या आ रही है, मोबाइल पे भी ओटीपी आने में समस्या आ रही है, तो आप लोग रीट्राई करिए, दोबारा शुरू से फॉर्म को भरिए। प्रीव्यू करते हैं फ्रेंड्स। आप अगले स्टेप में आपको जो है ना यहाँ पे मांगेगा आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैट्रिक का जो मार्कशीट है उसको आपको अपलोड करना है, पीडीएफ बना के अपलोड करेंगे, 400 केबी से कम होना चाहिए। आधार कार्ड की फोटोकॉपी को यहाँ पे अटैच करेंगे, ये भी 400 केबी से कम होना चाहिए। बहुत से लोग क्या करते हैं ना, गलती कर देते हैं, आधार कार्ड का जो फ्रंट है वही सिर्फ अपलोड कर देते हैं। ध्यान रहे, फ्रंट और बैक दोनों जो एक पेज पे क्या करना है आपको यहाँ पे सजा लेना है और यहाँ पे उसी को अपलोड करना है। ये नहीं कि सिर्फ फ्रंट वाला ही अपलोड कर दे, नहीं, गलती हो जाएगा। तो यहाँ पे मैट्रिक के जो आपका ऑनलाइन वाला जो आपने रिजल्ट चेक किया हुआ है वही वाला अपलोड कर दीजिए, क्योंकि अभी तक आपका आया नहीं है ओरिजिनल वाला आपके स्कूल में आ गया है तो वही अपलोड करिए, नहीं तो आप ऑनलाइन वाला ही अपलोड करेंगे। चलिए हम यहाँ पे चूज कर लेते हैं और उसके बाद से हम रजिस्टर हेयर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेंगे। रजिस्टर करते हैं फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाता है सक्सेसफुली। आपको क्या करना है, इसे प्रिंट आउट ले लेना है या स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। और यहाँ पे आप नीचे आएंगे, यहाँ पे देखिए आपको जो है Disclaimer वगैरह शो हो रहा है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि पंजीकृत आधार संख्या से एक बैंक खाता जुड़ा होना अनिवार्य है, यानी जो भी आपका आधार कार्ड है उसे एक अकाउंट जुड़ा होना चाहिए, तभी उस अकाउंट में पैसे आएंगे। आप लोग बोलेगा अकाउंट नंबर मांगा ही नहीं तो पैसे कैसे भेजेगा, तो यानी जो आधार से जो सीडेड आपका अकाउंट है उसी में पैसे आपके आएंगे। तो ये यहाँ पे होता है। और यहाँ पे बोला गया कि अभी जो है आपका आवेदन विभागीय पोर्टल पर सत्यापन हेतु सफलतापूर्वक दर्ज हो गया है। विभागीय सत्यापन के उपरांत आवेदन को अंतिम रूप देने हेतु पंजीकृत मोबाइल ईमेल पर यूजर आईडी पासवर्ड भेजा जाएगा। यानी फ्रेंड्स अभी आपका सिर्फ पंजीकरण हुआ है, अब पंजीकरण जब आपने कर दिया है उसके बाद विभाग जो है इसकी सत्यापन करेगा। सत्यापन के बाद आपको जो है एक यूजर आईडी आएगा और एक पासवर्ड आएगा। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों को आप जो है नोट करेंगे, आपके मोबाइल पे ही आएगा। और उसके बाद से क्या करेंगे, आप लॉगिन करके फॉर्म को फाइनल सबमिट करेंगे। अब यहाँ लिखा हुआ है यूजर आईडी पासवर्ड प्राप्त होने के सात दिन के अंदर जो है विभागीय पोर्टल पर लॉगिन करके आपको जो अंतिम रूप देना है। तो ये भी ध्यान रखना है कि जैसे ही आपका यूजर आईडी पासवर्ड आ जाए तुरंत सात दिन के अंदर ही आपको जो है लॉगिन करके आपको जो फॉर्म को कंप्लीट करना। आप चलिए यहाँ करते हैं कंटिन्यू। कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स, देखिए ये लॉगिन पेज आपका ओपन हो जाएगा। आप इसे चाहे तो प्रिंट आउट निकाल कर रख लीजिएगा। अब यहीं पे आपको यूजर आईडी पासवर्ड जब चौदह से पंद्रह दिन बाद आएगा ना, तो आपको लॉगिन करके मोबाइल को चेक करते रहिएगा, ध्यान दीजिएगा, और कैप्चा कोड भर के लॉगिन करके फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपका फॉर्म जो है फाइनल कंप्लीट माना जाएगा। अब ये समझ में आ गया। अब इस बीच में आप जो है आवेदन की स्थिति को भी चेक करते रहेंगे। यहाँ देखिए गेट एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे ना, अब ये लिंक काम नहीं कर रहा, हो सकता है कि कुछ दिन बाद आपका ऑप्शन दिखाई दे। ये देखिए अभी क्लिक कर रहे हैं ना, तो इस पर कोई भी एक्शन बटन अभी नहीं आया हुआ है। अभी कुछ दिन बाद ये वाला ऑप्शन काम करना शुरू कर देगा। इसके अलावा check your name in list वगैरह भी शो कर देगा। ये सारी चीज़ें जो है शो कर, सिर्फ अब यही वाला काम कर रहा है, तभी आप लोग सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दीजिए। बाकी प्रोसेस जैसे हम अब आएगा हम आपको अलग से वीडियो बना के बता देंगे। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।